हेलो my dear learners, तो आज का सेशन काफ़ी स्पेशल है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो जून 2024 के CSIR NET के सेशन की तैयारी कर रहे हैं for the CSIR NET exam, तो इस टाइम पर उनके मन में एक सवाल बार बार आ रहा होगा कि क्या हो सकती है CSIR NET June 2024 की कट ऑफ और कितनी इस बार कट ऑफ जा सकती है, क्योंकि अगर हम यहाँ पर दिसंबर की कट ऑफ देखें तो उसमें काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज था, राइट। तो सारी चीज़ों को, सारे फैक्ट्स को यहाँ पर रिलेट करते हुए एक प्रॉपर आइडिया लेने की कोशिश करेंगे कि कितनी कट ऑफ जा सकती है एंड कैसे आप लोग आगे अपने CSIR NET exam की तैयारी करें कि आप उतनी कट ऑफ को मीट कर पाएँ। ओके, तो चलिए सेशन शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बोल दूंगी वीडियो का पूरा देख लीजिएगा ताकि आप लोग एंड ऑफ the video ये क्लियर हो जाए माइंड में कि कैसे तैयारी करनी है और कितनी कट ऑफ यहाँ पर जा सकती है। तो सारे जितने भी आपके मन में जितने भी ख्याल है इसे लेकर जितने भी नोशंस हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। Myself Lekhanshu Singh with you all your chemical science educator. तो देखिए, सबसे पहले CSIR की जो हमारी कट ऑफ रहती है वो इम्पॉर्टेंट है क्योंकि उससे हमें JRF अवार्ड होगा, इस बार PhD में एडमिशन भी मिलेगा, राइट। एंड एक और चीज़ है कि हम असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। उसके साथ साथ हमारे पास कई सारी फेलोशिप्स भी होती हैं, PMRF वगैरह, जिसके लिए हमारे डोर्स ओपन हो जाते हैं after qualifying the NET exam कि हम अगर IITs में एनरोल करते हैं तो वहां पर हमें एक PMRF का भी चांस मिलता है, जो अगेन अपने आप में काफी अच्छी फेलोशिप है, जहां पर आपको अप्रोक्सीमेटली 10 LPA पर एनम के अकॉर्डिंग आपको अराउंड 70,000 पर मंथ स्टाइपेंड मिल जाता है, राइट। तो देखिए, अगर हम जून की कट ऑफ की बात की जाए तो जो हमारा दिसंबर का एग्जाम होता है यूजुअली उसकी कट ऑफ हाई जाती है। जैसे कि अगर हम यहाँ पर देखें, जो हमारी कट ऑफ दिसंबर में गई थी वो 118 गई थी केमिकल साइंस के लिए फॉर JRF, and वहीं पर मैं लेक्चरशिप की बात करूँ तो अराउंड 106 गई थी, ठीक है। तो लगभग 10 नंबर का यहाँ पर डिफरेंस रहता है असिस्टेंट प्रोफेसर और JRF की कट ऑफ के बीच में, राइट। तो एक स्टूडेंट्स के दिमाग में आ रहा है कि क्या इससे भी ऊपर चली जाएगी, 118 से ज्यादा 120 तक चली जाएगी। तो जहां तक मैं इसका आइडिया लगा सकती हूँ कि इतनी कट ऑफ नहीं जानी चाहिए आइडियली, क्योंकि जो दिसंबर वाला साइकिल होता है वो ज्यादा स्टूडेंट्स अपीयर करते हैं कंपैरेटिवली। क्यों? क्योंकि देखिए, जितने भी स्टूडेंट्स ऑलरेडी मास्टर्स में हैं, मास्टर सेकेंड ईयर में है, वो जनरली ट्राई करते हैं कि दिसंबर वाला नेट, जितने भी आपके IITs के स्टूडेंट हो गए, NITs के हो गए, टॉप आपके सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, DU, JNU, BHU, तो सभी मोस्टली स्टूडेंट्स यहाँ ट्राई करते हैं कि हम दिसंबर वाला नेट एग्जाम क्रैक कर लें और इजीली कर भी पाते हैं, क्योंकि ग्रेजुएशन अगर आपने अच्छे से की है, पोस्ट ग्रेजुएशन ऑलमोस्ट आपके 2 साल पूरे होने वाले होते हैं दिसंबर में, लगभग अगर हम देखें 5-6 महीने बचते हैं।
तो सारा सिलेबस आपने करा होता है, आप एक उस मोड में होते हो पढ़ाई के, तो साथ ही साथ लोग तैयारी कर रहे होते हैं। यहाँ पर भी हमारे platform पे इतने सारे स्टूडेंट्स हैं जो ग्रेजुएशन फाइनल ईयर या फिर मास्टर्स फर्स्ट ईयर में और तैयारी कर रहे हैं, तो वो दो साल में, डेढ़ साल की तैयारी में लगभग अपना एग्जाम निकाल लेते हैं। तो कंपटीशन उस टाइम पर I think comparatively ज्यादा होता है, क्योंकि जो बच्चा दिसंबर में अपना एग्जाम निकालेगा तो अप्रोक्सीमेटली अब आपके जैसे कि एडमिट सॉरी आप लोगों के जो जेआरएफ लेटर्स अभी रिसेंटली मई में आ गए हैं, तो अप्रैल मई तक आपके पास आपका जेआरएफ लेटर भी आ जाता है, रिजल्ट भी आ जाता है। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए अब जून जुलाई में पीएचडी के एडमिशंस ओपन हो जाएंगे, तो इजीली स्टूडेंट्स फॉर्म को फिल करते हैं और अपना जेआरएफ के थ्रू अपना आगे का प्रोसेस कंटिन्यू कर लेते हैं। तो कंपैरेटिवली ताकि जिनको भी ईयर में ब्रेक नहीं चाहिए वो मोस्टली टारगेट करके चलते हैं दिसंबर वाला अटेम्प्ट। तो जो कट ऑफ होती है मोस्टली वो दिसंबर की हाई जाती है, नंबर ऑफ पीपल ज्यादा है, कैंडिडेट ज्यादा है। अब जिनका भी दिसंबर वाला एग्जाम नहीं हो पाया क्वालिफाई, अब वो जून के लिए बैठेंगे। तो जो कंपैरेटिवली जो कट ऑफ है, क्योंकि एक लॉट आपका निकल चुका है, राइट, तो कम कंपैरेटिवली अगर हम कट ऑफ देखें तो जून वाले एग्जाम की कट ऑफ कंपैरेटिवली जो हमारे प्रीवियस ईयर ट्रेंड्स रहे हैं वो दिसंबर से कम जाती है, राइट। तो अगेन यहाँ पर जो हम यहाँ से एक प्रिडिक्शन कर सकते हैं कि 118 नहीं तो अराउंड 115 हम कह सकते हैं कि उससे कम जाएगी। उतना 118 I can't say कि इस बार उतनी कट ऑफ जानी चाहिए, क्योंकि जो हमारे प्रीवियस ईयर ट्रेंड्स है वो यही बोलते हैं कि जनरली जो दिसंबर की ज्यादा जाती है, और ये फैक्ट भी इसीलिए है क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट्स चाहते हैं कि हमारा कोई भी नहीं चाहेगा कि मेरा एक ईयर ब्रेक आया, छह महीने में खाली बैठूं देन मेरा सिलेक्शन हो। तो मोस्टली लोग दिसंबर में ही क्वालिफाई करके निकल जाते हैं, जिनका किसी रीजन से रह गया वो जून में अटेम्प्ट करेंगे एंड फिर वो नेक्स्ट साइकिल के लिए अपेयर होते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा ब्रेक आ जाता है, राइट। तो ये रीजन है दिसंबर में कट ऑफ आए जाने की, तो हो सकता है जून में आपका यहाँ पर, एंड ये ऑल्सो डिपेंड करता है कंपटीशन पे, कंपटीशन बढ़ रहा है तो इस वजह से कट ऑफ हायर जा रही है, राइट। तो अगेन कंपटीशन तो सेम रहेगा जून में भी, बट यहाँ पर जो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं वो कंपैरेटिवली कम हो जाते हैं एज कंपेयर टू दिसंबर, क्योंकि दिसंबर में मोस्टली सारे कॉलेज वाले स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर रहे थे, जून में भी करेंगे जिनका नहीं हुआ है सिलेक्शन, तो बट एक लेयर निकल चुकी है, एक लॉट निकल चुका है, तो कंपैरेटिवली कंपटीशन थोड़ा सा कम होता है इधर और कट ऑफ उतनी ज्यादा ना जाकर थोड़ी कम जाती है, राइट। बट मेरी आप लोगों से यहाँ पर एक चीज, एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग एक सेफ स्कोर टारगेट करके चलें। 115 नहीं, 120 नहीं, आप अपने माइंड में सोचकर चलिए कि मुझे 140 तक लेकर आने हैं, तब आप जाकर कहीं ना कहीं 115, 110 तक सेटल होगे। अगर आप लोग पहले दिमाग में सोचकर चलोगे कि मुझे तो स्कोर ही 115 डॉट लेकर आना है, तो वो डॉट मार्क्स सेम तो आएंगे ही नहीं। आप अच्छा खासा स्कोर अपने दिमाग में लेकर चलिए कि एटलीस्ट 140 तो मुझे किसी भी हालत में स्कोर करना है, तब भी आप छोटी मोटी गलतियां करके 120 115 तक आ पाएंगे, राइट। तो इसीलिए बहुत अच्छे से अपनी तैयारी कीजिए, दो महीने आप लोगों के हाथ में है, जितना रिवीजन करना है, प्रैक्टिस करना है, मॉक टेस्ट लगाने हैं, पीवाईक्यूज देने हैं, उतने लगाइए। पीवाईक्यूज को बहुत ही जनरली अच्छे से करके जाइए, कुछ भी कोई भी कॉन्सेप्ट छोड़िए मत, जो पीवाईक्यू में आ चुका है एटलीस्ट वो तो आपका सब कुछ कवर्ड होना चाहिए अच्छे से, राइट। और एटलीस्ट पास्ट टेन ईयर के पीवाईक्यूज लगा लो और उसी के साथ साथ पांच ईयर के आप गेट के प्रीवियस भी लगा कर जाएं अगर आपके पास टाइम है, अगर आप नेट के क्वेश्चंस अच्छे स्पीड में लगा रहे हैं तो, right. So that is it for the session. I hope this video helps you all. अपने कमेंट सेक्शन में जरूर फीडबैक दीजिएगा, what do you think about it, and do share the session widely, do like the session so that it reaches to every aspirant over here. Okay, so thank you so much. Have a good day. Take care you all. Stay blessed.